Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे GK/GS के मॉडल पेपर नंबर 17 की यहाँ पे बात करेंगे। और इससे पहले देखिए 16 मॉडल पेपर हम कर चुके हैं। अगर इनका वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, इनका वीडियो एक साथ आपको मिल जाएगा। चैनल पर आप विजिट कीजिए, वहाँ पे प्लेलिस्ट बनाई हुई है अलग से GK/GS NTPC के नाम से, वहाँ पे एक साथ मिल जाएंगे सारे वीडियो। और देखिए अगर आप कंटिन्यूसली इन सीरीज़ को फॉलो कर रहे हो ना तो आपको बहुत ही हेल्प मिलने वाली है हर एग्जाम में, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और हमारा टारगेट यहाँ पे ये है कि जो यहाँ पे जो 40 क्वेश्चंस रखे जाते हैं इनमें से आपके 35 प्लस क्वेश्चंस आपके सही हो। तो चलो गाइस स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और वीडियो के लास्ट में आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि 40 में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है और क्वेश्चन है कि पोटेशियम जो आयन है इसका जो सूत्र हमें बताना है क्या है, जिसका विन्यास नोबल गैस की अवस्था में समान है। तो हमें बताना है कि पोटेशियम आयन का फॉर्मूला हमें बताना है कि क्या है इसका फॉर्मूला, जिसका विन्यास जो होता है, कॉन्फ़िगरेशन होता है, ये नोबल गैस की अवस्था के समान होता है। तो ये है K+। तो आंसर होगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अगला यहाँ पे बताना है निम्नलिखित में से कौन सा केवल कार्बन से बना है। तो हमें बताना है भाई कौन सा ऐसा ऑप्शन है, कौन सी ऐसी चीज़ है जो केवल कार्बन से बनी है। तो ये है ग्राफिन। तो आंसर होगा ऑप्शन सी ग्राफिन है, ये केवल और केवल कार्बन से बना है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है अक्रिय गैस। अक्रिय गैस हम किसको बोलते हैं, जो इनर्ट गैस होती है इनको। तो यहाँ पे बताना है अक्रिय गैस जिसे हवा में नाइट्रोजन के लिए सांस लेने के लिए गहरे समुद्र के खोताखोरों है इनके द्वारा प्रतिस्पादित किया जाता है, उसका नाम बताना है उस अक्रिय गैस का, इनर्ट गैस का। तो इस गैस का नाम है हीलियम। तो आंसर होगा हीलियम, ऑप्शन सी हीलियम। और यहाँ पे देखो कई बार आपसे ये भी पूछा जाता है कि जो बैलून्स होते हैं, गुब्बारे होते हैं, इनमें कौन सी गैस भरी जाती है। तो गाइस इनमें भी भरी जाती है हीलियम। अगला क्वेश्चन है माचिस की डिब्बी की सतह में कांच का जो पाउडर और थोड़ा लाल रंग जो होता है वो क्या होता है ये बताना है। तो ये होता है फास्फोरस होता है। तो ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है फास्फोरस। अगला बताना है डैश एक उच्च श्रेणी है, परिवारों का जमावड़ा है जो कि कुछ समान चरित्रों को प्रदर्शित करता है। तो क्या है ये? तो ये है ऑर्डर। ऑर्डर क्या है, यहाँ पे आंसर आपको करना होगा ऑप्शन ए ऑर्डर है। ये उच्च श्रेणी है जो कि परिवारों का जमावड़ा है, ये भी कह सकते हैं, जो कि क्या करता है कुछ समान चरित्र जो है इनको प्रदर्शित करता है। ऑर्डर आपको याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है, शैवाल में ये जो यौन प्रजनन है जो दो भिन्न आकार के युग्मकों के संलयन के माध्यम से होता है उनको क्या कहा जाता है, उनका नाम हमें बताना है। तो इनको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, असम युग्मी। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है इसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रकाश संश्लेषण जो होता है इसके माध्यम से पृथ्वी पर कुल कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है इसका निर्धारण का काम निर्धारण जो है वो कम से कम आधा हिस्सा किसके द्वारा होता है? तो बताना है भाई, प्रकाश संश्लेषण के माध्यम से पृथ्वी पर कुल कार्बन डाइऑक्साइड का निर्धारण जो होता है वो कम से कम आधा हिस्सा इसका किसके कारण होता है, किसके द्वारा होता है? तो ये होता है शैवाल। आंसर याद रखना होगा, शैवाल के द्वारा। नेक्स्ट, यहाँ पे टिड्डे, तितली और बिच्छू और जो झींगा होते हैं ये सभी किस फाइलम का उदाहरण है? तो ये सभी है आर्थ्रोपोडा है, इसका उदाहरण है। तो आंसर हो जाएगा आर्थ्रोपोडा। अगला क्वेश्चन है, पौधों में तीन अलग अलग जेनेरा जिनका नाम है सोलनम, पेटूनिया और धतूरा, ये किस वर्ग में रखे जाते हैं? तो इनको रखा जाता है सोलेनेसी वर्ग में रखा जाता है। तो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है, बीसीजी का जो टीका होता है एक नवजात शिशु है इसको कब दिया जाता है? तो ये दिया जाता है 48 घंटों के भीतर। तो आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, सितारे का जो रंग होता है ये किसका संकेत है? तो सितारे का जो रंग है ये टेम्परेचर का संकेत है। तो आंसर होगा ऑप्शन बी, तापमान। नेक्स्ट है, धूप में चश्मे की जो पावर होती है वो कितनी होती है? तो धूप में चश्मे की पावर होती है ये होती है 0 डायोप्टर होती है। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है इसके लिए। अगला यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है, एक पेंडुलम घड़ी है ये किस मौसम में तेज चल सकती है? तो भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पेंडुलम घड़ी की बात करें तो जो विंटर्स के समय में तेज चल सकती है, क्योंकि देखो समर्स में क्या होती है इसकी लंबाई काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, तो विंटर्स आपको याद रखना है शीतकालीन में। अगला है, तेल पानी की सतह पर फैलता है, इसका कारण बताना है क्यों फैलता है। तो तेल है ये पानी की सतह पर इसलिए फैलता है क्योंकि तेल का जो सतह तनाव होता है वो पानी से कम होता है। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, बैरोमीटर रीडिंग है ये अचानक गिरती है या अचानक इसमें गिरावट होती है तो इससे हमें मौसम का क्या पता चलेगा? तो इससे हमें मौसम का पता चलेगा कि भाई देखो बैरोमीटर है इसकी रीडिंग अचानक से गिरने लगी, अचानक से ऐसे गिरने लगी, तो इससे हमें पता चलेगा कि भाई आंधी तूफान आने की संभावना है, तो ऑप्शन ए सही होगा। और अगर धीरे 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 गिरती है तो क्या होगा? तो धीरे धीरे गिरती है तो हमें ये रहता है कि हाँ भाई बारिश आने की संभावना है। और अगर अचानक से बैरोमीटर की रीडिंग बढ़ने लगती है अचानक से तो क्या होता है? तो होता है कि भाई मौसम एक तरह से पूरी तरह से साफ है।
आगे देखिए, गूंज सुनने के लिए आवश्यक न्यूनतम दूरी है ये कितनी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए 17 मीटर होनी चाहिए, तो ऑप्शन सी करेक्ट है। अगला है, एक ब्लैक बोर्ड रंग में काला क्यों दिखाई देता है? तो ये दिखाई देता है यह सभी रंग को अवशोषित करता है इसलिए, तो ऑप्शन डी है ये यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मृदा जल तनाव को मापने के लिए, मेजर करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण है, कौन सा इक्विपमेंट है जिसको हम यूज करते हैं? तो मृदा जल तनाव है इसको मेजर करने के लिए टेंसियोमीटर है, इसका यूज करते हैं, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, झींगा है ये किस फाइलम से संबंधित है? तो झींगा है बताया था अभी, ऑर्थोपोडा यहाँ पे होगा, झींगा, टेडा, मछली वगैरह ये सब है ना। आगे क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव कोशिका सिद्धांत के अंतर्गत नहीं है? तो ये है वायरस, यहाँ पे आंसर आपको याद रखना है वायरस। अगला क्वेश्चन है, भिलाई स्टील प्लांट है ये किसकी सहायता से स्थापित किया गया था? तो भिलाई स्टील प्लांट है इसको रूस की सहायता से स्थापित किया गया था, तो रूस आपको याद रखना है। और रूस की बात करें तो इसकी राजधानी है मॉस्को और इसकी मुद्रा है रूबल और प्रेसिडेंट है यहाँ के व्लादिमीर पुतिन। नेक्स्ट है यहाँ पे कौन सा देश लकड़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है? तो लकड़ी का सबसे बड़ा उत्पादक देश है, लकड़ी का यहाँ पे बोला है वुड का, तो ये सबसे बड़ा उत्पादक देश है यूएसए लकड़ी का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, दुनिया में सोने का सबसे बड़ा उत्पादक देश, तो सोने का सबसे बड़ा उत्पादक देश है चीन, आपको याद रखना है गोल्ड के लिए। अगला क्वेश्चन है, जन्म दर है वो एक वर्ष के दौरान जन्मों की संख्या को प्रति खालिस्तान, यहाँ पे डैश दिया हुआ है प्लस जो प्रति डैश मापता है, तो किस तरह से मेजर किया जाता है ये बताना है। तो जन्म दर है वो एक वर्ष के दौरान जन्मों की संख्या को प्रति 1000, 1000 आपको याद रखना है, 1000 जनसंख्या से मापता है, तो आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन बी है, ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। अगला है, लोगों के मौसमी प्रवास है इसको किस रूप में जाना जाता है? तो लोगों का जो मौसमी प्रवास है इसको हम जानते हैं ट्रांसह्यूमेंस के रूप में, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी ट्रांसह्यूमेंस यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कामाख्या मंदिर है ये किस राज्य में पर्यटन का एक महत्वपूर्ण स्थान है? तो ये हम ऑलरेडी कर चुके हैं वैसे, तो यहाँ पे असम होगा। अगला है, चीन और भारत के बाद निम्नलिखित में से कौन आबादी में तीसरा सबसे बड़ा देश है? तो यानी कि पहला आबादी में यानी कि पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग पहले नंबर पे है चीन, उसके बाद है भारत और जो तीसरा नंबर का है वो है यूएसए। अगला है, भारत में सबसे अधिक साक्षर संघ जो राज्य है वो बताना है। तो भारत में सबसे अधिक साक्षर संघ राज्य की बात करें यानी कि जो ये साक्षर यूनियन टेरिटरी की बात करें तो यह लक्षद्वीप, तो आंसर होगा लक्षद्वीप और इसकी राजधानी कावारती।
अगला, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का सोर्स हमें बताना है। तो ऊर्जा का सोर्स होता है सन, तो आंसर होगा ऑप्शन ए सन। अगला क्वेश्चन है राजामुंद्री सोशल रिफॉर्म एसोसिएशन है। अब देखो यहाँ से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। पहला question, Rajahmundry social reform association, इसकी स्थापना कब की गई? तो इसकी स्थापना की गई 1871 में। और ये किसको बढ़ावा देता है? तो ये बढ़ावा देता है विधवा पुनर्विवाह को बढ़ावा देता है। अब हमें बताना है कि भाई इसको किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। तो इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जो वीरेशलिंगम है इनके द्वारा। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखो तीन क्वेश्चन बन चुके हैं एक ही क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, संविधान की निम्नलिखित अनुसूचियों में से वो कौन सी अनुसूची है जो कि जिसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा इनके अलावा अन्य राज्यों में अनुसूची जनजातियां हैं, इनके साथ में अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण से संबंधित है। तो ये कौन सी अनुसूची है? तो भाई ये है पांचवी अनुसूची। तो आंसर होगा यहाँ पे पांचवी अनुसूची। अगला क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन सी वो चट्टान है जिसको प्राथमिक चट्टान कहा जाता है? तो जो अग्नि में चट्टान जो होती है इनको कहते हैं हम प्राथमिक चट्टान। तो यहाँ पे आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला यहाँ पे देखिए क्वेश्चन आप देख सकते हो क्या है क्वेश्चन। यहाँ पे बोला है कि निम्नलिखित में से सही मेल कौन सा नहीं खाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो भाई ऑप्शन डी है। यहाँ पे लिखा हुआ है भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली में स्थानांतरित हुई 1909 में, जबकि 1909 में नहीं 1911 में हुई थी, 1911 में। देखो इससे यहाँ पे रिलेटेड फैक्ट है वो भी यहाँ दे रखे हैं मैंने, क्योंकि बाकी तो सही है। बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था, मुस्लिम लीग हुआ था, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी, सूरत का बंटवारा होता 1907 में। बाकी सारे सही है, ऑप्शन डी गलत है। अगला क्वेश्चन है जुगुंतर के पहले संस्थापक कौन थे? तो पहले संस्थापक थे भूपेंद्र नाथ दत्ता। तो आंसर होगा ऑप्शन डी भूपेंद्र नाथ दत्ता। अब पूछा है मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई, तो मैंने अभी तो बताया पिछले एक क्वेश्चन में 1906 में। तो आंसर होगा ऑप्शन बी 1906। नेक्स्ट है यहाँ पे क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद का एक सदस्य अधिकतम अवधि तक राज्य विधायिका है, इसके सदस्य बने बिना पद पर रह सकता है, कितनी अवधि के लिए रह सकता है ये बताना है। तो ये रह सकता है 6 महीने के लिए। तो आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है भारत का जो संविधान है इसका भाग 4 जो है, भाग 4 है, ये निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो भाग 4 संबंधित है राज्य नीति के जो निर्देश सिद्धांत है, निर्देशक सिद्धांत, इससे। तो ऑप्शन डी करेक्ट है। अगला है निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता के वेदांत जो है इसका सिद्धांत दिया? तो संप्रभुता का जो वेदांत का सिद्धांत दिया था ऑस्टिन ने दिया था। तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है ऑस्टिन।
नेक्स्ट, भारतीय संविधान की वो कौन सी अनुसूची है जिसमें एंटी डिफेक्शन कानून लगाया गया? तो ये लगाया गया 10वीं अनुसूची में, ऑप्शन बी करेक्ट है इसके लिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों सदनों में से किसी मतलब कि किसी का सदस्य नहीं है? तो भाई बताना है कि कौन हमारे देश के दोनों सदनों में से किसी का सदस्य नहीं है। तो ये नहीं है प्रेसिडेंट, तो आंसर होगा प्रेसिडेंट, आपको याद रखना है। तो यहाँ पे 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। तो गाइस वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और आप कमेंट करके बताइए कितने नंबर आपके आए इन 40 क्वेश्चंस में से, कितने सही हुए हैं। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही घंटे के चिन्ह को जरूर दबा लीजिए, जिससे आपको हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट्स मिलती रहेगी। Thank you for watching this video.